सफेद बालों को कलर करने के लिए ओयल तो हम यूज़ करते ही है बट ओयल एक लंबा प्रोसेस है ज्यादा टाइम लगता है उसका असर दिखने में इंस्टिंटली अगर आपको सफेद बालों पे काला रंग चाहिए तो आज मैं आपके साथ एक हेर पैक शेयर कर रही हूं ज बिना मेंदी के हम ऐसा हेर पैक बनाएंगे जो बिल्कुल इंस्टिंटली आपको काला रंग देगा आपके सफेद बालों को ब्लाक करेगा चली स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो पसंद आएगी तो इसे जादा से जादा लाइक और शेयर कर दीजेगा और चानल को अग पतीले में थोड़ा सा पानी लेना है एक के बराबर मैंने यहापर पांनी लिया है बड़े ग्लास के बराबर if ग्यास का फ्लेम और इस पानी को बॉयल करने के लिए चड़ा डैंगे सबसे पहला इंग्रीडियन जो हमें इसमें डालना है वो है बीट रूट पाउडर चुकंदर का पाउडर चुकंदर का पाउडर नहीं है तो आप चुकंदर का रस भी ले सकते हैं उसका जूस भी ले सकते हैं और यह बहुत ही जरूरी है, सबसे ज़ादा जरूरी है, यह इंग्रीडियन्ट इसे स्किप मत करिएगा, दो चम्मच के बराबर मैंने चुकंदर का पाउडर डाला है, दो चम्मच हम डालेंगे आमला पाउडर, आप घर पे भी आमला पाउडर बना सकते हैं, या फिर रेडी मिट ले सकते हैं, इसे मिक्स कर लेंगे और एक से दो बॉइल आने देंगे, एक से दो बाद जब यह उबल जाएगा, तो फिर हम नेक्स इंग्रीडियन्ट डालेंगे, अब दोस्तों हम यहाँ पर एड करेंगे चाई की पत्ती, जो भी आप नॉमली चाई की पत्ती यूज़ करते हैं, आप वही डालें, दो चम्मच के बराबर हम चाई पत्ती डालेंगे, और इसे अच्छे से बॉइल होने देंगे, जब तक इसका कलर बिल्कुल डाक नहीं हो जाता, यह पानी बिल्कुल हाफ डिड्यूस नहीं हो जाता, तब तक हमें इसे बॉइल करना है, लो फ्लेम पे, लो टू मीडियम पे आप रख सकते हैं, इसे बॉइल होने दें तक ही अच्छा सा इंफ्यूस ड वाटर यह बन जाए, चाय पत्ती का, बीट्रूट का और आमला पाउडर का, मीनवाइल हमें लेना है एक लोहे की कडाई, और इसमें हम डालेंगे एक पाउडर, यह पाउडर है भ्रिंगराज पाउडर, यह पाउडर की है, उसे साब से आप इस पाउडर को ले ले, इसके बाद हम डालेंगे अपना सेकंड इंग्रीडियन्ट, जो है हिबिस्कस का पाउडर, यानि की गुढ़ल के फूल का पाउडर, हिबिस्कस यानि की गुढ़ल हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, बालों को कलर देने के साथ साथ बालों की लंबाई को भी बढ़ाता है, और यह पाउडर भी बहुत ही असानी सा अवेलबल होता है, एक चमच डाला है, मैंने हिबिस्कस फ्लार का पाउडर, एक चमच हम डालेंगे आमला पाउडर, आमला पाउडर मैंने पानी में भी यूज किया था, यानि उसके डिकोशन में भी यूज किया है, और यहां पे भी यूज किया है, इन्हें एक बार mix कर लेंगे अच्छे से एक spoon की help से आप इस powder को mix कर ले और इसके बाद हम डालेंगे अपना last ingredient ये ingredient है coffee, एक बड़े जमच के बराबर हमें coffee powder ले लेना है यहाँ पे हमारा पानी बन के तयार हो चुका है इसका color आप देख सकते हैं बिलकुल dark सा हो गया है दोस्तों बहुत सारे लोग कहते हैं कि beetroot का color तो red होता है हमारे बाल red हो जाएंगे बट ऐसा नहीं है beetroot मेरा most favorite ingredient है बालों को color देने के लिए वो red है बट आपके बाल red नहीं होंगे दोस्तों dark brown आपका color आता है initially और धीरे धीरे वो black में convert होता है अब इस पानी को हम चान के इसमें ले लेंगे थोड़ा थोड़ा सा पानी डालके हमें mix करना है जादा गीला नहीं हो जाएए अच्छे से चान लीजे इसे चनी से इसे mix करते हुए फिर थोड़ा सा पानी और डालके एक गाढ़ा सा थिक paste बना लेंगे अच्छे से इसे mix कर लेंगे अब इसे हम सोक होने के लिए छोड़ देंगे कम से कम नहीं तो चार से पांच घंटों के लिए उससे जादा के लिए आपको छोड़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि भ्रेंग राज वैसे ही बहुत अच्छा color देता है चार से पांच घंटों तक इसे आप mix करके छोड़ दें आप चाहें तो इसमें एक भी मिला सकते हैं आप चाहें तो aloe vera gel मिला सकते हैं यह दोनों चीज मिलाके या फिर आप नीमबू भी मिला सकते हैं उसके बाद अपने बालों पर लगाएं ब्रश की help से थोड़े थोड़े से section निकालके बालों की जड़ों से होते हुए सिरों तक अच्छी तरीके से लगाएं roots में लगाना नहीं भूले क्योंकि वहीं से बालों की सफेदी दिखती है इस hair pack को लगाने के बाद आपको इसे छोड़ देना है dry होने के लिए एक से दो घंटों के लिए एक गंटे भी आप रखेंगे तो भी आपको अच्छा color मिलेगा time है तो आप दो घंटे रख दे और भी अच्छा result मिलेंगे और इस hair pack से आपको ठंड बिल्कुल भी नहीं लगने वाली है क्योंकि इसमें मैंने महंदी का यूज नहीं किया है तो आप बेजी जख होके इसका यूज कर सकते हैं वाश करेंगे उसके बाद आप normal water से और उसके बाद dry होने के बाद आपको ओईलिंग करना है नेक्स डे ही आपको शैंपू करना है बिना ओईलिंग किये आप शैंपू मत करिएगा ओईलिंग करने से आपके बालों का जो color है वो lock हो जाता है जो भी इस hair pack से आपको color मिला है वो lock हो जाता है उसके बाद नेक्स डे ही आपको शैंपू करना है condition करना है इसे try करिएगा दोस्तों और अपना feedback मेरे साथ share करिएगा पसंद आई है आज की वीडियो तो इसे जादर से जादर like and share कर दीजे और चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजे मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स वीडियो में तिल देन टेक केर और बाई बाई